ये real markandeya puran book है। पिछले वीडियो पे हमने जहाँ तक पढ़ा था उसके बाद यहाँ से पढ़ना शुरू करते हैं। वीडियो के नीचे चैनल के नेम या पिक्चर पे क्लिक कीजिएगा या फिर चैनल का नाम यूट्यूब पे सर्च करके प्लेलिस्ट में जा करके रामायण महाभारत शुरुआत से पढ़ सकते हैं। तो जब वो इस प्रकार तप में प्रवृत्त हुआ तब प्रजापति ब्रह्मा जी ने उससे कहा, हे वत्स, ऐसा घोर तप किस लिए कर रहे हो? आनंद बोला, हे भगवान, संसार के बंधन रूप कर्मों को नष्ट करने की अभिलाषा से ही मैं ये तप कर रहा हूँ। ब्रह्मा जी ने कहा, क्षीणाधिकारी वाले मनुष्य ही क्षोम के अधिकारी होते हैं, क्योंकि वे कर्मवान नहीं होते। तुम जीवों पर आधिपत्य करने वाले होकर मोक्ष को कैसे प्राप्त कर सकोगे? जाओ, तुम छठवें मनु होगे और उसी प्रकार के कार्य में से मोक्ष का, मोक्ष को प्राप्त हो जाओगे। अब तुम्हें तप करना आवश्यक नहीं है। मार्कंडेय जी ने कहा, ब्रह्मा जी को पाकर ऐसा ही हो कहते हुए आनंद ने तपस्या का परित्याग किया और ब्रह्मा जी ने उन्हें तप से निवृत्त करके पूर्ववत चाक्षुष नाम दिया। फिर वही चाक्षुष मनु के नाम से प्रसिद्ध हुए। फिर उन्होंने राजा उग्र की पुत्री विदर्भ से विवाह किया और उसके गर्भ से उन्होंने विक्रमयुक्त अनेक पुत्र प्राप्त किए। उस मनवंतर पति के मनवंतर में जो ऋषि इंद्र और जो जो संतान हुई उसका वर्णन सुनो। हे ब्राह्मण, इस मनवंतर में देवताओं का आय नामक प्रथम गण हुआ, आर्य नामक प्रथम ग्रंथ हुआ। उस गण के कर्म और यज्ञ में हव्यभोजी आठ प्रसिद्ध देवता थे। बल वीर्य में विख्यात और प्रभामंडल के मध्यवर्ती होने के कारण दुर्दर्श अन्य देवताओं का प्रसूत नामक द्वितीय गण हुआ। इसके भी आठ देवता हुए। मंताख्य नामक तृतीय देवगण ने देवगण में आठ और यूथम नामक चतुर्थ गण भी आठ देवता हुए। पांचवें गण में अमृताशी नामक विख्यात देवता है। उस मनवंतर में अन्य देवता लेख नाम वाले हैं। इस पांचवें गण में पूर्ववत अमृतभोजी देव, देवता आठ हैं। सो यज्ञ करके मनोजव नामक इंद्र उन देवताओं के अधिपति हुए। इसमें सुमेधा, विरजा, हविष्मान, उन्नत, मतु, अति, सहिष्णु ये सप्तर्षि हुए तथा गुरु शतद्युम्न इत्यादि राजा उन चाक्षुष मनु के अत्यंत बलवान पुत्र हुए। यह इस षष्ठ मनवंतर और महात्मा चाक्षुष मनु का जीवन चरित्र मैंने तुमसे कह दिया। अब जो वैवस्वत नामक सातवें मनु वर्तमान है उनके मनवंतर के देवादि का वर्णन सुनो। जो मनुष्य इस चाक्षुष मनवंतर को कहेंगे या सुनेंगे सुनेंगे उन्हें पुत्र, आरोग्यता, सुख संपत्ति की प्राप्ति होगी। नेक्स्ट वैवस्वत मनवंतर का आरंभ।
मार्कंडेय जी ने कहा, है महाभाग, विश्वकर्मा की पुत्री संज्ञा मार्तंड देव की भार्या थी। उसके गर्भ से यश में विख्यात एवं अत्यंत ज्ञानवान मनु उत्पन्न हुए। वो विवस्वात विवस्वान के पुत्र होने से वैवस्वत नाम से प्रसिद्ध हुए। सूर्य के रूप को देखते ही वो संज्ञा अपने नेत्र बंद कर लेती थी। इसलिए एक दिन सूर्य ने उसके प्रति ये कठोर वचन कहा, तू मुझे देखकर सदैव नेत्र का संगम कर लेती है, इसलिए तेरे प्रजा का संगम करने वाले यम की उत्पत्ति होगी। मार्कंडेय जी ने कहा, तभी से संज्ञा भय से व्याकुल होकर सूर्य को चंचल दृष्टि से देखने लगी। तब उसे चंचल नेत्र वाली देखकर सूर्य ने कहा, तू मुझे देखकर चंचल दृष्टि कर लेती है, इसलिए अब तू चंचल नदी रूप वाली कन्या को उत्पन्न करेगी। मार्कंडेय जी ने कहा, पति के द्वारा इस प्रकार स्थापित हुई संज्ञा के गर्भ से यम उत्पन्न हुआ और फिर यमुना नाम की विख्यात नदी भी उत्पन्न हुई। उस संज्ञा ने उतने समय तक अत्यंत कष्टपूर्वक सूर्य के तेज को सहन किया था, परंतु जब अधिक सहन न करके कर करके करने के कारण ये विचार करने लगी, क्या करूँ, किधर जाऊँ, किस प्रकार भय से बचूं, किस उपाय से अपने पति को क्रोध से निवृत्त करूँ। तब उस प्रजापति सूत संज्ञा ने पितृगृह के आश्रम में जाने का ही विचार किया। ऐसा निश्चय करके उसने अपनी छाया स्वरूप एक देह बनाकर उस छाया से कहा, जिस प्रकार मैं इस सूर्यदेव के गृह में निवास करती हूँ, उसी भाव से वहाँ रहती हुई मेरे पुत्र और पति के प्रति मेरे ही समान आचरण करना। सूर्य पूछे तो भी मेरे चले जाने की वार्ता उन्हें मत बताना, मैं ही संज्ञा हूँ, उन्हें ऐसा ही समझे समझाए। छाया ने कहा, है देवी, जब तक वे मेरे केस नहीं आ, पकड़ेंगे और शाप नहीं देंगे, तब तक मैं तुम्हारे वचनों के अनुसार कार्य करूँगी और केश पकड़ने या शाप देने पर सब वृत्तांत बता दूँगी। ये सुनकर संज्ञा अपने पिता के घर चली गई और वहाँ उसने तप के द्वारा पाप रहित हुए विश्वकर्मा के दर्शन किए। विश्वकर्मा ने संज्ञा का स्वागत सत्कार किया और फिर आनंद युक्त हुई संज्ञा ने कुछ काल अपने पिता के गृह में निवास किया। फिर कुछ कालोपरांत उसके पिता ने अत्यंत मान के रहित उनसे कहा, हे वत्स, तुमको देखते हुए समय व्यतीत होने पर भी वो मुझे आधे मुहूर्त के समान ही समय व्यतीत हुआ प्रतीत होता है, परंतु इससे धर्म का लोप होता है। स्त्रियों के लिए बांधवों के साथ सदा निवास करना यश देने वाला कार्य नहीं है। उनका निवास तो पतिगृह में ही उचित है। तीनों लोकों के स्वामी सूर्य तुम्हारे पति हैं, तुम उनके साथ विवाह सूत्र में बंधी हो। तुम्हारा पितृगृह में रहना उचित नहीं हो सकता, इसलिए अब तुम अपने पति के घर चली जाओ। तुम्हारे आगमन से मैं संतुष्ट हुआ और तुम भी मेरे द्वारा संस्कारित हुई। अब फिर देखने के लिए यहाँ आ जाना।
मार्कंडेय जी ने कहा, अपने पिता विश्वकर्मा के ऐसा कहने पर संज्ञा उनकी आज्ञा मानकर उनका पूजन कर उत्तर कुरुक्षेत्र में गई। सूर्य के तेज से भयभीत संज्ञा सूर्य के तेज को ना चाहने की इच्छा से वहाँ घोड़ी का रूप रखकर तप करने लगी। उधर सूर्य ने उन छाया को ही संज्ञा मानते हुए उसके गर्भ में दो पुत्र और एक पुत्री को जन्मा जन्म दिया, परंतु वो छाया जितनी ही प्रीतिवती अपनी संतान के प्रति थी, उतनी संज्ञा की संतान के प्रति स्नेहवती नहीं थी। वो पालन लालन पालन के समय संतानों संतानों में भेदभाव दिखाती थी। इसके लिए मनु ने तो उससे कुछ नहीं कहा, परंतु यम ने उसे क्षमा नहीं किया। उन्होंने क्रोधवश प्रहार करने को अपना चरण उठाया, परंतु क्रोध क्रोध को रोककर चरण प्रहार नहीं किया। परंतु उस छाया संज्ञा ने क्रोध के वशीभूत होकर होठ कंपित करते हुए हाथ उठाकर शाप दिया, मैं तेरे पिता की पत्नी हूँ, फिर भी तू मेरी मर्यादा ना रख कर चरण दिखाकर डराता है, इसलिए तेरा ये चरण तत्काल पृथ्वी में गिर जाएगा। मार्कंडेय ने जी ने कहा, माता द्वारा ऐसा शाप सुनकर भय से आतुर यम ने अपने पिता सूर्य के पास जाकर उन्हें प्रणाम किया और बोले, यम ने कहा, माता अपने ही पुत्र को शाप दे, ये अत्यंत विस्मयजनक है, ऐसी बात तो कभी नहीं देखी गई। लेकिन उसने भी तो पैर उठाया था ना। मनु ने मुझसे ऐसा जैसा कहा था वैसा ये माता नहीं है। पुत्र के असदगुणी होने पर भी माता उसके अमंगल की बात नहीं कहती। मार्कंडेय जी ने कहा, यम का वचन सुनकर भगवान सूर्य ने छाया को अपने पास आदर सहित बुलाकर पूछा, संज्ञा कहाँ गई? छाया ने कहा, हे भगवान, विश्वकर्मा की पुत्री संज्ञा मैं ही हूँ, संज्ञा मैं ही हूँ, मैं ही तुम्हारी भार्या हूँ, मेरे ही गर्भ से इस संतान की उत्पत्ति हुई है। सूर्य के बारंबार प्रश्न करने पर भी उसने वही उत्तर दिया। तब सूर्य क्रोधित हो गए और शाप देने के लिए तत्पर हुए। तब जो वृत्तांत था वो सभी उसने सूर्य से कह दिया, जिसे जानकर वो विश्वकर्मा के घर पहुँचे। अपने घर पर आगत भगवान सूर्य का विश्वकर्मा ने अत्यंत भक्तिपूर्वक पूजन किया। इसके पश्चात जब सूर्य ने संज्ञा का वृत्तांत पूछा तो उन्होंने बताया कि संज्ञा वहाँ आई थी और फिर मैंने उसे आपके ही यहाँ भेज दिया था। तब सूर्य ने ध्यान में अवस्थित होकर संज्ञा को घोड़ी का रूप धारण किए उत्तर कुरु वर्ष में तप करते हुए देखा। उन्होंने जान लिया कि उसके तप का उद्देश्य मेरी सुंदर आकृति और सौभ्य मूर्ति होने की कामना ही है। तब भगवान सूर्य ने संज्ञा के पिता विश्वकर्मा से कहा कि मेरे तेज को क्षीण कर दीजिए। देवताओं के द्वारा प्रार्थना करने पर उस विश्वकर्मा ने सूर्य के तेज को क्षीण कर दिया। नेक्स्ट चैप्टर, सूर्य, स्वत एवं अश्विनी कुमारों की उत्पत्ति।
अश्विनी कुमार जो नकुल सहदेव के पिता थे, वो सूर्य के ही पुत्र हैं। मार्कंडेय जी ने कहा, तब देवता और ऋषि वहाँ आकर त्रिलोक के पूज्य भगवान भास्कर यानी सूर्य की स्तुति करने लगे। देवताओं ने कहा, हे देव, आप ऋग स्वरूप हैं, आपको नमस्कार है। आप साम स्वरूप हैं, आपको नमस्कार है। यानी ऋग्वेद, सामवेद या यजुर्वेद की बात हो रही है यहाँ पे। आप ही यजुर स्वरूप एवं साम के द्युतिमान हैं, आपको नमस्कार है। आप शंख चक्र पद्म एवं सारंग धारण करने वाले को नमस्कार। आप मतलब जिसका भी प्रणाम होता है, जिसको भी रिस्पेक्ट दिया जाता है, उसी को सब कुछ मान लिया जाता है। आपने महाभारत में भी देखा था, जब सहदेव अग्नि की पूजा कर रहे थे तो अग्नि को ही सब कुछ मान रहे थे। सब आप है, विष्णु भी आप है, सब कुछ आप है। तो यहाँ पे भी जब इसके तो इसका मतलब जिसका भी आप तारीफ करते थे, उनको रिस्पेक्ट करते थे, उनको सब कुछ बोल देना, यही उनको प्रसन्न करना होता था, खुश करना होता था। आप शंख चक्र पद्म सारंग धारण करने वाले नमस्कार। आप वरिष्ठ परिणय परमात्मा आत्मा स्वरूप एवं जगत व्यापी स्वरूप को नमस्कार है। आप ही ज्ञान चित्त वाले पुरुष के लिए निष्ठा स्वरूप तथा सर्वभूत का कारण स्वरूप हैं। आप ही सूर्य रूपी प्रकाश और आत्मा रूपी भास्कर हैं। आप दिनकर को नमस्कार है। रात्रि के कारण संध्या एवं ज्योत्सना को प्रकट करने वाले आप भगवान के लिए नमस्कार है। आपके ही द्वारा ये विश्व जागृति और सुप्ति पड़ता है। आपके द्वारा ही ये सचराचर ब्रह्मांड गति करता है और सभा स्पर्शनीय द्रव्य आपकी रश्मियों का स्पर्श प्राप्त करके ही पवित्र होते हैं। आपकी रश्मियों से ही जलादि पवित्र होते हैं तथा जब तक उपकार्यार्थ होम दान आदि कर्म नहीं होते, जब तक ये विश्व आपकी रश्मियों के संयोग को प्राप्त नहीं होता, आपके अंग से अद्भुत रश्मियाँ ऋक यजुर साममय ही है। इसलिए आप ही ऋकमय, यजुर्मय और साममय हैं। आप ही त्रियोमय स्वरूप तथा प्रधान और अप्रधान भी हैं। आप मूर्तिधारी हो, आप ही आकृतिहीन हो, आप प्रसन्न हो और स्वेच्छापूर्वक ही रूप और तेज को क्षीण करें। इस रूप स्रोत को श्रद्धापूर्वक सुने और गुरु अपने शिष्य को समाधि में स्थित होकर प्रदान करें। मार्कंडेय जी ने कहा, देवता और ऋषियों द्वारा इस प्रकार स्तुत करने पर तेजो राशि भगवान सूर्य ने अपने तेज को क्षीण किया। उनके ऋकमय तेज से पृथ्वी हुई, यजुर्मय तेज से आकाश और साममय तेज से स्वर्ग हुआ। त्वष्टा ने सूर्य तेज के जिस पंचदश भाग को निकाला था, उसी भाग से शिव जी का शूल, विष्णु का चक्र और वसुगण शंकर और अग्नि की दारुण भक्ति का निर्माण किया तथा उसी से कुबेर की कुबेर की पालकी तथा अन्यान्य देवता, यक्ष, विद्याधर आदि के जो तीक्ष्ण अस्त्र हैं वो सब बनाए। फिर भगवान सूर्य ने अपने तेज को पोटसांस मात्र धारण किया, उसे भी विश्वकर्मा ने पंद्रह पंद्रह हजार छीला। तदनंतर सूर्य ने अश्व का रूप धारण किया और उत्तर कुबेरवर्ष पहुंचकर अश्व रूप में अवस्थित संज्ञा को देखा।
उन्हें आता देखकर पर पुरुष की आशंका से संज्ञा अपनी पीठ की रक्षा करती हुई उनके सामने पहुँची। फिर उन दोनों की ना, नासिका मिलने के कारण अश्वी के मुख से नासत्य एवं दक्ष नामक दो पुत्र तत्काल बाहर निकले तथा वीर्य के शेष भाग से ढाल कवच खड़ग बाण तूर्णधारी अश्वारूढ़ एक पुत्र उत्पन्न हुआ जिसका नाम रेवत हुआ। फिर सूर्य ने उस घोड़ी को अपना अतुलित स्वरूप दिखाया। उस स्वरूप को देखकर बड़वा रूपी संज्ञा ने प्रसन्न होकर अपना यथार्थ रूप धारण कर लिया। तब जल का पोषण करने वाले भगवान सूर्य उस संज्ञा नाम की अपनी पत्नी को घर ले गए। इसी का ज्येष्ठ पुत्र वैवस्वत मनु हुआ और दूसरा पुत्र यमपाश के कारण धर्मदृष्टि हुआ। उनको दिए गए शाप का निवारण उनके पिता सूर्य ने स्वयं किया तथा धर्मदृष्टि की शत्रुमित्र में समदृष्टि देखकर सूर्य ने उनको यमत्त के कार्य में नियुक्त किया। उनकी कन्या यमुना नदी रूप से कालिंद देश के मध्य में बहने लगी और घोड़ी के दोनों पुत्र अश्विनी कुमार पिता के द्वारा स्वर्ग के वैद्य नियुक्त किए। वैद्य मतलब डॉक्टर, यानी देखरेख करना, तथा रेवत गुह का अधिपति हुए। आप छाया के गर्भ से उत्पन्न हुए ज्येष्ठ पुत्र का नाम सवर्णिक हुआ। तो दोस्तों अश्विनी कुमार वही है जिनके महाभारत में पुत्र हैं नकुल और सहदेव, यानी पांडु के दूसरे पत्नी माद्री और अश्विनी कुमार के संभोग से नकुल सहदेव पैदा हुए थे। आप मेरे महाभारत के वीडियोस में भी देख सकते हैं प्लेलिस्ट में। जब बलि इंद्र हो जाएँगे तब ये मनु होंगे तथा पिता के द्वारा शनेश्वर को ये ग्रह में अवस्थित किया। सबसे छोटी कन्या का नाम तपसी हुआ, उसे सवर्ण नामक नरेश से एक पुत्र की प्राप्ति हुई। आप उन सब सप्तम मनु वैवस्वत के मनवंतर में जो सब ऋषि देवता इंद्र और उनके जो पुत्र राजा हुए उनके विषय में वर्णन करता हूँ। वैवस्वत मनवंतर का कथन। नेक्स्ट चैप्टर। मार्कंडेय जी ने कहा, उस मनवंतर में आदित्य वसु रुद्र साद्र विश्व मरुद्गण भृगु और अंगिरा वो आठ देवता है। उनमें आदित्य वसु और रुद्र कश्यप जी से उत्पन्न हुए हैं तथा साध्य वसु और विश्वदेवा धर्म की संतान है। भृगुगण भृगु के पुत्र और अंगिरागण अंगिरा के पुत्र हैं। इस सर्ग को मारीच सर्ग कहा गया है। उस मनवंतर में महात्मा ऊर्जस्वी यज्ञ भाग को भोगने वाले इंद्र हुए हैं। पहले जो इंद्र हुए, अब जो इंद्र हैं या जो भविष्य में इंद्र होंगे, सब देवेंद्र कहकर ही प्रसिद्ध हैं। सभी सहस्त्राक्ष वज्रधर और पुरंदर हैं। सभी मधुआ वृष श्रृंगधारी तथा गज पर गमन करने वाले हैं। सभी स्वयज्ञ करने वाले भूतों को जीतने वाले तथा तेजमय हैं। वो सब इंद्र पवित्र धर्मादि के कारण आदित्यपत्य पुण्य गुण वाले और भूत भविष्य वर्तमान के आदिश्वर हैं। आप तीनों लोक का विभाग श्रवण करो।
इस पृथ्वी का भूलोक अंतरिक्ष को देव और स्वर्ग को दिव्य कहते हैं। यदि त्रिलोक्य कहे जाते हैं, अत्रि, वशिष्ठ, कश्यप, गौतम, भरद्वाज, विश्वामित्र और भगवान ऋषि के पुत्र जमदग्नि, वो इस मनवंतर में सप्तर्षि हैं। इक्ष्वाकु, नाभाग, गृष्ट, भर्यात, नारशंत, नाभाग, दृष्ट, कुरुष और पृषत्र, ये नौ उस वैवस्वत मनु के प्रसिद्ध पुत्र हैं। हे विप्र, वैवस्वत मनवंतर का वर्णन तुम्हारे प्रति किया गया। इसके सुनने और पाठ करने से ही शीघ्र सब पापों से मुक्त होकर पुण्य फल को प्राप्त होते हैं। सर्व सावर्णिक मनवंतर, नेक्स्ट चैप्टर। कुष्ठकी बोले, आपने स्वयंभुवादी सात मनु, उनके मनवंतर देवता, ऋषि और राजाओं का वर्णन मेरे प्रति किया। अब इस कल्प में जो सात मनु होंगे उनका और उस समय में होने वाले देवादि का वर्णन मेरे प्रति कीजिए। मार्कंडेय जी ने कहा, संज्ञा की छाया के गर्भ से उत्पन्न जिन ज्येष्ठ पुत्र सावर्णी के विषय में तुम से कहा गया, वो सावर्णी आठवें मनु होंगे। इस मनवंतर में राम, व्यास, गालव, दीप्तिमान, कृप यानी कृपाचार्य, श्रृंग, द्रोणी, ये सात सप्तर्षि होंगे। सुतपा, अमिताभ और मुख्य ये तीन गण और प्रत्येक गण में बीस देवता हैं। इस प्रकार ये साठ हैं। उनमें तप तपस्तप, शुक्र, द्युति, ज्योति, प्रभाकर, प्रभास, दयति, धर्मतेज, रश्मि और वक्रतु आदि सभी देवता उन बीस गणों के अंतर्गत हैं। प्रभु और विवाह आदि देवता अमिताभ देवता के बीस गण हैं। अब तृतीय गण का विषय कहता हूँ। दम, ऋतु, सोम और वित्त आदि देवता गण मुख्य नाम के तृतीय विषय अंतर्गत हैं। ये सभी मनवंतराधिपति और सभी मरीच पुत्र प्रजापति कश्यप जी के पुत्र हैं। सावर्णी मनवंतर में ये देवता और वीरध्वन पुत्र बलि इंद्र होंगे, जो देवराज प्रतिभा पाश में बंधे होंगे। होने से अब भी पाताल में रहते हैं। वो वीरता, अर्बवीर, निर्मोम, सत्यवाक, कीर्ति, विष्णु नामक ये सावर्णी पुत्र उस काल में राजा होंगे। नेक्स्ट चैप्टर Devi mahatma मधु कैटभ वध। ये जो देवी पुराण है ये markandeya puran से ही लिया गया है, ठीक है। इसके बाद महिषासुर वध भी आएगा। तो दोस्तों, दुर्गा नाम की कोई भी कैरेक्टर अभी मुझे नहीं मिला, किसी भी पुराण या रामायण महाभारत में नहीं मिला। एक्चुअली एक फीमेल कैरेक्टर थी चंडिका नाम की, वो बहुत बड़ी वॉरियर थी, अर्जुन, भीष्म पितामह जैसे, ठीक है। तो उनके दस हाथ थे ऐसा नहीं लिखा गया है, अकेले ही महिषासुर से लड़ने चली गई थी ऐसा भी नहीं लिखा गया है, और उसके मुंह से आग निकलते थे ऐसा भी अंधविश्वास वाला बात कोई नहीं लिखा गया है, ठीक है। तो हम पढ़ते हैं।
मार्कंडेय जी बोले, जिस सूर्यपुत्र सावर्णी को आठवां मनु कहा गया है, उसका विस्तार पूर्वक जन्म कहता हूँ, सुनो। जिस प्रकार वो महामाया भगवती की कृपा से सभी ऐश्वर्य से संपन्न होकर मनवंतराधिपति हुआ, उसे सुनो। स्वरोचिष मुनि के राज्याधिकार से पूर्व चैत्र वंश उत, उत्पन्न सुरत नामक समस्त पृथ्वी का राजा हुआ। जब वो सुरत अपनी प्रजा का पालन पुत्रवत करने लगा, उसी अवसर पर लोका विध्वंस नामक राजा उससे शत्रुता करने लगे। कुछ लोग कहते हैं कि पार्वती ही दुर्गा है, लेकिन ऐसा नहीं है। लोगों को बहुत भ्रांतियाँ हैं और दस हाथ भी नहीं है। वो एक्चुअली चंडिका नाम की फीमेल वॉरियर थी। और खुदाई में बहुत सारे हड्डियाँ मिली है प्राचीन जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं उनको उनको मेल फीमेल दोनों ही वॉरियर के हड्डियाँ मिली हैं। इसका मतलब फीमेल भी उस समय वॉरियर हुआ करती थी। और प्रबल दंड देने में समर्थ राजा सूरत के साथ उनका युद्ध हुआ। यद्यपि युद्ध अल्प थे, फिर भी उन्होंने सूरत को परास्त कर दिया। अब अपने प्रबल शत्रु के वशीभूत हुआ राजा सूरत अपने नगर में आकर राज्य करने लगा। उस नगर में भी प्रबल और दुष्ट अमात्यों ने उस राजा का कोषागार तथा सेना नष्ट कर डाली। इस प्रकार राज्य के छिन जाने पर सूरत राजा अश्वारूढ़ होकर मृगा के मिस एकाकी ही निर्जन वन में चले गए। वहाँ उन्होंने परसिंगा से निर्मित हुए पशुओं से परिपूर्ण एक आश्रम को देखा, जो कि मेधा नामक महर्षि का था। वो अपने शिष्यों के सहित वहाँ निवास करते थे। उन महर्षि ने राजा का अत्यंत सत्कार किया और तब वो राजा कुछ काल तक महर्षि के आश्रम में ठहर कर इधर उधर विचरण करते रहे। फिर उनका मन ममतापूर्वक चिंतन करने लगा कि मेरे पूर्व पुरुषों द्वारा पालित राज्य अब मुझसे विहीन हो गया है। मेरे दुराचारी भृत्य उसका धर्मपूर्वक पालन करते होंगे या नहीं। सदा मद में रहने वाला वो मेरा प्रधान हाथी जब शत्रु के वशीभूत होकर कैसे रहा होगा, जो नित्य प्रति प्रसाद धन भोजन आदि देने के कारण मेरे अनुगामी रहते थे। अब ये अवश्य ही अन्य राजाओं की सेवा में लगे होंगे तथा अन्य अन्य प्रकार से धन व्यय करते हुए भी अत्यंत कष्टपूर्वक संचित कोष उस सेवकों के द्वारा नष्ट कर दिया जाएगा। राजा सूरत इस प्रकार की अनेक चिंताएँ करने लगे। तभी उन्होंने आश्रम के समीप एक वैश्य को देखा तो उन्होंने उनसे पूछा कि तुम कौन हो? राजा ने ऐसे विनम्र वचन सुनकर वैश्य ने भी उन्हें अत्यंत नम्रतापूर्वक उत्तर दिया। वैश्य ने कहा, मैं धनिक कुल में उत्पन्न हुआ समाधि नामक एक वैश्य हूँ। धन के लालच में मैं मेरी स्त्री और पुत्र ने मेरा संपूर्ण धन छीनकर मुझे घर से बाहर निकाल दिया है और इस अवस्था में मुझे मेरे बांधवों और मित्रों ने भी त्याग दिया है। इसलिए दुखित हृदय में इस वन में आया हूँ तथा इस वन में आकर मैं अपने स्त्री पुत्र आदि के कुशल या अमंगल की बात से अनभिज्ञ हूँ। घर में कुशल है या नहीं तथा उन पुत्रादि का आचरण सुधरा है अथवा नहीं। राजा बोले, जिन धन के लालची स्त्री पुत्रादि ने तुम्हें घर से बाहर निकाल बाहर निकाल दिया, उनके प्रति तुम्हारे चित्त स्नेहवान क्यों है? वैश्य बोला, आपका कथन यथार्थ है, परंतु मैं क्या करूँ? मेरा मन किसी प्रकार भी उतना कठोर नहीं हो पा रहा है। जिन पुत्र ने पितृ स्नेह को त्याग कर, जिन पत्नियों ने पति के प्रेम को छोड़कर और जिन बंधुओं ने बांधवत्व का परित्याग कर धन के लालच में मुझे घर से बाहर निकाल दिया, उन्हीं दुष्ट स्त्री पुत्र बंधुओं में मेरा मन फंसा हुआ है। हे महामती, उनमें मेरा चित्त इतना आकर्षित क्यों है, ये मेरी समझ में नहीं आता। उन्हीं के प्रति खिन्न हुआ मेरा चित्त दीर्घ निश्वास छोड़ता हुआ मेरा प्रीतिमान है और कठोरता को प्राप्त नहीं हो पाता। मार्कंडेय जी ने कहा, है मुनिवर, इसके पश्चात राजा सुरथ और वैश्य दोनों ही मिलकर महर्षि मेधा के पास पहुँचे और दोनों ने मुनि का यथोचित सम्मान किया। राजा बोले, भगवान, जिन जिस विषय को न समझने के कारण मेरा मन दुखित है, उस विषय को आपसे पूछना चाहता हूँ। उसे मुझे समझाने की कृपा करें है प्रभु। यद्यपि ये भ्रम है, फिर भी राजादि के प्रति मेरी इतनी ममता है, ऐसा क्यों है? इस वैश्य को भी इसके पुत्र मित्र बांधवादि ने अपमानित करके त्याग दिया, फिर भी ये उन्हीं के प्रति अनुराग युक्त है। इस प्रकार में और ये वैश्य दोनों ही इस दिखाई पड़ते हुए दूषित विषय में ममतावान होकर अत्यंत दुखित हो रहे हैं। हम ज्ञानी होकर के भी विवेकानंद विवेक से अंधा के कारण विमूढ़ हो रहे हैं, ऐसा क्यों है? ऋषि ने कहा, सभी जीवों को विषय के, के दिखाई पड़ने पर ज्ञान है, परंतु विषयों के प्रति पृथक पृथक ज्ञान की प्राप्ति होती है। देखो, कोई जीव दिन में ही देख सकता है, दिन में ही देख सकता है, रात्रि में नहीं देख पाता, और किसी को दिन में और रात्रि में समान रूप से दिखाई देता है। आप जिस प्रकार की ज्ञान वार्ता करते हैं, ऐसा ज्ञान मनुष्यों को है, इसमें संदेह नहीं, परंतु केवल मनुष्य ही ऐसे ज्ञान के अधिकारी नहीं है, पशु पक्षी और मृगादि को भी ऐसा ज्ञान प्राप्त है। दिखाई पड़ने वाले विषय का ज्ञान पशु पक्षी और मनुष्यों का समान ही है, उसमें कुछ भेद नहीं है, परंतु ऐसा ज्ञान होने पर भी पारस्परिक विषय में कितना विभिन्नता है। देखो, ये पक्षी स्वयं क्षुधातुर होकर भी अपने बालकों के चोंच में मोह के वशीभूत होकर होकर ही धान्यादि को डालते हैं। यानी जो पक्षी घोंसले में मुंह में खाना डा, डालते हैं अपने बच्चों के पक्षी, और मनुष्य भी अपनी संतान के प्रति प्रीतिमान होकर उनका भरण पोषण करते हैं, परंतु मनुष्य का ये कार्य प्रत्युपकार के लोभ से ही है। इस प्रकार आशा से रहित होकर भी जीव महामाया के प्रभाव से मोह रूप गर्त में पतित होते हैं। इस विषय में विस्मय की कोई बात नहीं है। जगदीश्वर श्री विष्णु की योग निद्रा रूपिणी महामाया ही इस विश्व को विमोहित करती है। वही ज्ञानियों के चित्त का आकर्षण करके मोह में गिराती है।
देवी ने इस विश्व को उत्पन्न किया है और वही जब प्रसन्न होती है तब मनुष्य को मोक्षदायक वर देती है। मोक्ष की सर्वोत्तम हेतु स्वरूपा ब्रह्म ज्ञान स्वरूपा विद्या और संसार बंधन के कारण रूपा वही है। वही ईश्वर की भी आदिश्वर है। राजा ने कहा, हे भगवान, जिसे आपने महामाया बताया है वो कौन है? उनकी उत्पत्ति किस प्रकार हुई और उनके कर्म किस प्रकार के हैं? उनका स्वभाव और स्वरूप कैसा है? हे ब्रह्म ब्रह्मविद श्रेष्ठ, ये सब मैं आपसे सुनना चाहता हूँ। ऋषि ने कहा, वो जगतमूर्ति नित्य है तथा संपूर्ण जगत में व्याप्त है, फिर भी अनेक अनेक प्रकार से उत्पन्न उत्पन्न होने का वृत्तांत तुमसे कहता हूँ। श्रवण करो। जब देवताओं का कार्य सिद्ध करने के लिए उनका आविर्भाव होता है तब नित्य होती हुई भी लोक में उत्पन्न हुई कहलाती है। ज तथा जब कल्पांत में यह विश्व जलमग्न हो गया था तब भगवान विष्णु शैया पर शयन करने योग ने निद्रा में निमग्न हो गए। तभी मधु कैटभ नामक दो अत्यंत भयंकर एवं प्रसिद्ध असुर थे। भगवान विष्णु के से वो उत्पन्न हुए और ब्रह्मा जी का वध करने पर तत्पर हुए। विष्णु के नाभि कमल में अवस्थित प्रजापति ब्रह्मा जी ने उन दोनों भयंकर असुरों को देखा और भगवान विष्णु को निद्रा में निमग्न देखकर उन्हें जगाने के लिए एकाग्रचित्त से विश्व की स्थिति और लय करने वाली उन भगवती ने निद्रा की स्तुति करने लगे। ब्रह्मा जी ने कहा, है ब्रह्म स्वरूप है नित्य तुम हविर्दान के मंत्र स्वा स्वरूप वाली हो, पितरों के साथ में तुम ही स्वेदा स्वरूपिणी हो, बसटकार इंद्र के हविर्दान मंत्र की स्वरूपा भी तुम ही हो, तुम ही शुदा तत्रूपी अक्षरों में सव्य दीप और प्लुत स्वरूपा त्रिमात्रा हो। जिन गायत्री में अर्धमात्रा का उच्चारण विशेष रूप से स्थित हो वो तुम ही हो और तुम ही सर्वश्रेष्ठ जगत जननी एवं प्रकृति स्वरूपा हो। देवी, इस विश्व को उत्पन्न करने वाली तुम ही हो, तुम ही इसका धारण पालन और प्रलय काल में ग्रास करने वाली हो। सभी काल में सृष्टि और स्थिति रूप हो और विश्व के विनष्ट होते समय तुम ही संहार स्वरूपा हो। तो दोस्तों, जब भी किसी का उस समय तारीफ करने का मतलब यही होता था, स्तुति करना, ठीक है, मतलब रिस्पेक्ट देना, ये जिसको भी आप भगवान या गुरु मानते हैं उसको रिस्पेक्ट देना। और जिसको भी रिस्पेक्ट दिया जाता था ऐसे ही दिया जाता था, उसी को सब कुछ मान लिया जाता था। जैसे विष्णु को सब कुछ मान लिया है। सहदेव ने जब अग्नि की स्तुति की, सहदेव के दिग्विजय यात्रा में महाभारत में आप पढ़ सकते हैं, तो अग्नि की स्तुति करते समय अग्नि को ही सब कुछ मान लिया। सूर्य की स्तुति हमने इस वीडियो में पढ़ा था, तब सूर्य को ही सब कुछ मान लिया, ब्रह्मा विष्णु महेश। इसी तरह फीमेल जो वॉरियर थी उसको ही सब कुछ मान लिया जा रहा है। तो ये रिस्पेक्ट देने का एक तरीका था, आप बोलने के अंदाज से समझ सकते हैं। तुम ही महाविद्या महावेदा महामाया महास्मृति और इसीलिए लोगों ने उस फीमेल वॉरियर को दस दस हाथ दे दे दिए, नाम बदल कर दुर्गा रख दिया, चमत्कारी अंधविश्वासी बना दिया, ठीक है, मंदिर बना दिया, ये सब। महामोह महादेवी और महेश्वरी हो, तुम ही सतरजतम स्वरूप में सब जीवों की प्रकृति हो, तुम ही कालरात्रि महारात्रि एवं प्रलय स्वरूप हो, तुम ही भयंकर मोहरात्रि हो, तुम ही श्री, तुम ही ईश्वरी बुद्धि और विद्या ज्ञान की एकमात्र लक्षणा हो, तुम ही लज्जा पुष्टि शांति तथा शांति हो। तुम ही खड़ंगिनी शूलिनी भयंकर स्वरूप गदिनी चक्रिनी शंकिनी और चापिनी हो, बाण भुसुंडी और परिक अस्त्रों के धारण करने वाली हो, तुम ही सौम्य सौम्यतरा तथा विश्व के सब सुंदर पदार्थ में सर्वश्रेष्ठ सौंदर्य वाली हो। सत असत वस्तु उनकी जो शक्ति है वो तुम ही हो, तुम्हारी स्तुति मैं करता हूँ, यानी तुम्हारे तारीफ करता हूँ, रिस्पेक्ट करता हूँ। हे देवी, तुम जब तुमने विश्व के सृष्टा पालक और प्रलयकर्ता भगवान को ही निद्राधिभूति किया हुआ है, तब तुम्हारी स्तुति करने की सामर्थ्य और किसमें होगी। हे देवी, जब तुमने विष्णु ईशान और मुझे देह प्राप्त कराई है, तब अन्य कौन पुरुष तुम्हारे स्तोत्र से समर्थ है। हे देवी, तुम अपने उदार स्वभाव के इस वर्णन से प्रसन्न होकर इन मधु कैटभ नामक दोनों असुरों को मोहित कर दो तथा विश्वेश्वर विष्णु को शीघ्र जगाकर इन असुरों के संहार के लिए प्रेरित करो। ऋषि ने कहा, ब्रह्मा यानी विष्णु जी जो निद्रा में सोए रहते हैं उन्हीं को देवी माना जा रहा है, यानी निद्रा देवी। ऋषि ने कहा, ब्रह्मा जी ने उन दोनों का संहार करने के लिए जब इस प्रकार उन तमोगुणी निद्रा देवी की स्तुति की, तमोगुणी मतलब तमोगुणी का मतलब असुरी नेगेटिव, रजोगुणी का मतलब इंसान नॉर्मल, और सत्वगुणी का मतलब होता है परमात्मा पॉजिटिव। जब उनके देखते देखते भगवान विष्णु के नेत्र नासिका बाहु उदय से निकलकर भगवती अवस्थित हुई, फिर निद्रा से युक्त होकर भगवान विष्णु ने एकार्णव में स्थित हुई शस्य से उठकर देखा। तो यहाँ पे फीमेल एनर्जी को रिस्पेक्ट दिया जा रहा है और निद्रा को निद्रा देवी कहा जा रहा है। क्रोध से लाल नेत्र की हुई वो मधु कैटभ नामक दोनों दुरात्मा असुर ब्रह्मा जी का वध करना चाहते थे। भगवान विष्णु ने उठकर उन दोनों असुरों के साथ पाँच हजार वर्ष तक हाथों से बाहुओं से ही युद्ध किया। फिर बल से उन्मत्त हुई उन दोनों असुरों ने महामाया के द्वारा मोहित होकर भगवान से कहा, हमसे वर मांगो। असुरों ने महामाया के द्वारा मोहित होकर भगवान से कहा, भगवान विष्णु ने कहा, हमसे वर मांगो, क्योंकि भगवान विष्णु दोनों को हरा नहीं पा रहे। भगवान ने कहा, यदि तुम मुझ पर प्रसन्न हुए तो इसके बारे में हमने अन्य पुराण में भी पढ़ा है, मेरे पिछले सारे पुराण भी आप पढ़ सकते हो प्लेलिस्ट में जा कर के, और प्लेलिस्ट में कैसे जाना है ये मैंने वीडियो के शुरुआत में बताया है। भगवान ने कहा, यदि तुम मुझ पर प्रसन्न हुए, और विष्णु तो इंटेलिजेंट थे, उनको पता है कि ठीक है, अगर वो वर वर में इतना मोह रखते हैं तो वर मांग ही ले, ले लेता हूँ। उनको कोई ऊंची नीचे का महसूस नहीं होता, वो इसलिए उन्हें ज्ञानी कहा जाता है, इंटेलिजेंट भगवान कहा जाता है। यदि तुम मुझ पर प्रसन्न न हुए हो तो मेरे द्वारा मारे जाओ। तो भगवान विष्णु ने उन दानवों से ये वरदान मांगा, यही वर चाहता हूँ, अन्य वर से क्या प्रयोजन है। ऋषि ने कहा, भगवान द्वारा छल करने पर उन असुर ने असुरों ने संपूर्ण विश्व को जलमय देखकर उनसे कहा, हम तुम्हारे साथ युद्ध करके प्रसन्न हुए हैं, इसलिए तुम्हारे हाथ से मरना हमें श्लाघनीय है, परंतु जो स्थान जलमग्न ना हो हमारा वध नहीं करना। ऋषि ने कहा, ऐसा ही हो कहकर भगवान विष्णु ने शंख और गदा को धारण करके उन असुरों के मस्तक को अपनी जंघा पर रखकर चक्र से काट डाला। मतलब उनके गर्दन को पकड़कर चक्र से धीरे धीरे काट डाला। स्वयं ब्रह्मा जी द्वारा स्तुति करने पर वो माया देवी इस प्रकार से अवतीर्ण हुए। अब इन देवी का प्रभाव तुम्हारे प्रति कहता हूँ, उसे सुनो। महिषासुर सैन्यवध, इसके बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। वीडियो बहुत बड़ा हो गया इसलिए।